हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। I hope आपका jee 2023 का रिज़ल्ट अच्छा आया है। अच्छा नहीं भी आया है तब भी ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट, अच्छा है तब भी इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में हम क्या-क्या बात करने वाले हैं, jee main जनवरी के जो हमारे मार्क्स और परसेंटाइल्स हैं तो उसका मोस्ट एक्यूरेट डाटा जो है वो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। Subject wise marks versus percentiles मैं आपको कई डाटा पॉइंट्स पे दिखाने वाला हूँ कि कैसे कैसे कितने कितने परसेंटाइल पे किस किस सब्जेक्ट में कितने कितने नंबर रहे हैं। और मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि April Attempt में क्या प्रेडिक्टेड मार्क्स वर्सेस परसेंटाइल का डेटा रहेगा। तो ये तीनों बातें हम इस छोटे से वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। इसको बहुत लंबा नहीं खींचेंगे, बहुत छोटा सा वीडियो बनेगा, ठीक है। आ, जिन लोगों ने अभी जो नया है इस चैनल पे वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। I am Vineet Loomba and आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, यहाँ पे आपको बहुत रेलेवेंट कंटेंट जो है वो मिलेगा, ठीक है। My students have secured hundred percentiles in two zero two one, two zero two two as well as now in two zero two three. तो मैं आपको बता सकता हूँ, गाइड कर सकता हूँ जेई प्रिपरेशन में, तो आप हमारे साथ जुड़िए, है ना, हमें एक मौका दीजिए आपकी सेवा करने का, ठीक है। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहला जो डेटा सेट मैं आपको दिखा रहा हूँ वो है अपना मार्क्स का, ठीक है, और साथ में जो परसेंटाइल्स हैं, पहले इस पे फोकस करते हैं। यहाँ पे जनवरी शिफ्ट में, यहाँ पे ये ब्रैकेट रह गई है डालनी, तो उसको इग्नोर कर देते हैं, ठीक है। ये बहुत सिंप्लीफाइड एनालिसिस है, मैं आपको ऐसे बड़े-बड़े टेबल्स, बड़े-बड़े चार्ट्स नहीं बताने वाला हूँ। एक सिंपल हम रफ आइडिया ले रहे हैं, ठीक है। आप सबको ये पता है कि हर शिफ्ट में नंबर अलग-अलग आते हैं, अलग-अलग परसेंटाइल के कॉरस्पॉन्डिंग, क्योंकि हर शिफ्ट का जो डिफ़िकल्टी लेवल रहता है वो वेरी करता है। उसके बाद वो मार्क्स को नॉर्मलाइज किया जाता है। ये जो डाटा है ये एब्सोल्यूट मार्क्स पे है विदाउट नॉर्मलाइजेशन, है ना, क्योंकि नॉर्मलाइज मार्क्स तो किसी को पता ही नहीं चलते कि कितने हो गए, राइट। तो इसलिए आप समझिए कि ये जो रेंज मैं बता रहा हूँ ये मतलब जो कम वाली रेंज है, जो मिनिमम वाले नंबर है वो उसमें है, जो शिफ्ट टफ होगी है ना उसके अकॉर्डिंगली, और मैक्सिमम वाले जो है वो एक समझ लीजिए आप ईजिएस्ट शिफ्ट के अप्रॉक्सीमेट रेंज है, है ना। तो अगर मैं 99.5 परसेंटाइल की बात करता हूँ तो वो 171 से लेके 204 के बीच में अप्रॉक्सीमेटली ऑसिलेट करी है, ठीक है। आगे पीछे थोड़ा बहुत हो सकता है, मतलब वन किसी शिफ्ट में 171 वाले को भी 99.5 मिल गया और किसी शिफ्ट में 204 वाले को भी 99.5 मिला है, depending on the, uh, toughness level of the shift. I hope you can understand that. 99 percentile की रेंज 157 टू 190 रही है, 97 की 125 टू 150 रही है, 95 की 100 से 135 एंड 90 परसेंटाइल की रेंज 73 से 105 रही है। अब बात कर लेते हैं कि April Attempt में मेरा क्या अंदाज़ा है, मेरा एक्सपीरियंस क्या बोल रहा है। अगर आपको सेफर स्कोर मानना है कि पक्का ही हर हालत में कैसा भी पेपर आए मेरे नंबर उस पर्टिकुलर परसेंटाइल को टच करने चाहिए, because अब पेपर का लेवल तो आपको बाद में बाहर आके पता चलेगा ना। अगर पेपर में बैठे हैं तो उस समय क्या टारगेट स्कोर सेट कर सकते हैं। जैसे आपका अगर टारगेट स्कोर फाइव परसेंटाइल को टच करना है, तो अप्रॉक्सीमेटली आपको 220 को टच कर लेना चाहिए अप्रैल अटेम्प्ट में। अप्रैल अटेम्प्ट तक लोग पढ़ भी लेंगे, पेपर भी डिफिकल्ट हो सकता है ना, कई सारे पैरामीटर्स हैं, उन सबको एनालाइज करके मैंने ये रेंजेस जो हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। These are all my personal you know take. ये वाला कॉलम है, ये डाटा जो है वो ये हमने स्टूडेंट से इकट्ठा किया ओवर लॉट ऑफ स्टूडेंट्स है ना, जो इंटरेक्शन हुई है तो वहाँ से पता चला है। 99 परसेंटाइल सेफर के लिए 200 है, मतलब वैसे 180 पे भी मिल जाएगा बट सेफ होना है तो 200 पे है ना। 97 परसेंटाइल अराउंड 160 पे, 195 पे अराउंड 150 और 90 पे अराउंड 120 आ, आपका सेफ स्कोर रहेगा। ये परसेंटाइल्स आप लिख सकते हैं, देख सकते हैं, इसको रिकॉर्ड कर सकते हैं। जब अप्रैल का पेपर होगा तो आप देखेंगे इसी रेंज में आपकी परसेंटाइल जो है वो बैठेंगी। ये इससे ज़्यादा नहीं जाने का है, है ना। ये मैं आपको अपर लिमिट बता रहा हूँ मैक्सिमम वाली, मतलब इससे ज़्यादा नहीं होगा, मतलब 90 परसेंटाइल ऐसा नहीं होगा कि 120 नंबर आ रहा है 90 परसेंटाइल नहीं मिल रहा। That's not going to happen based on the current difficulty level of the paper. हाँ, अगर पेपर बहुत ही आसान आ गया है ना तो फिर यार कट ऑफ थोड़ी जो होती है वो ऊपर की तरफ शिफ्ट हो जाती है, बट वैसा आने के कोई चांस नहीं है, इसलिए डेफिनेटली आप इन रेंज को टारगेट मान के चल सकते हैं। अब अगर मैं बात करता हूं अपने सब्जेक्ट वाइज एनालिसिस की, तो सब्जेक्ट वाइज में आप देखिए जो आपके फिजिक्स के 99.5 परसेंटाइल की रेंज है वो अराउंड 78 से 92 में ऑसिलेट करी है ना। तो यहाँ पे आपको बेसिकली देखो डाटा क्या क्या होता है ना, जैसे मान लो एक बच्चा मेरे को कह रहा था, मैं आपको बताऊं तो कहता है कि मेरे फिजिक्स में ना नाइन्टी थ्री मार्क्स आए हैं और 99.5 परसेंटाइल मेरा बना है। अब मैंने उससे पूछा कि भाई आ, मेरे को ये बता 93 मार्क्स तेरे बनेंगे कैसे, है ना, मतलब तू कितने क्वेश्चन करके आया था पेपर में कि तेरे 93 नंबर बन जाए ना। देखो 100 नंबर का पेपर है, अगर आप एक क्वेश्चन गलत होता है आपका ना, एक क्वेश्चन आपका मान लीजिए गलत है, एक हिसाब से हम मान लेते हैं आपने चौबीस नंबर के पेपर अटैम्प्ट किया, ठीक है, चौबीस क्वेश्चन अटैम्प्ट किए, तो एक क्वेश्चन गलत है तो 95 बनने चाहिए, राइट। और दो क्वेश्चन गलत कर दिए तो नब्बे की तरफ हो जाएंगे। मान लीजिए एक गलत हुआ, एक छोड़ा, है ना, एक मान लीजिए आपका गलत हो गया और एक आपने छोड़ दिया, तब भी आपके नंबर जो हैं बेसिकली क्या है, इतने नहीं बनेंगे 93, है ना। तो कई लोग ऐसा शरारती लोग डाटा गलत भी मैनिपुलेट भी कर देते हैं, ठीक है, तो वैसा नहीं होना चाहिए। नाइन्टी टू वाला एक बच्चा था, तो I have taken this particular range from that, है ना। तो यहाँ पे सेवेंटी टू, सेवेंटी एट से 92 की रेंज है, 99 में 70 से 89 की रेंज आपकी है, 97 पे fifty seven to fifty five to seventy nine की रेंज है, 95 पे ये पर्टिकुलर रेंज है, 90 पे 32 से 54 है ना। टफर शिफ्ट्स में इतना रहा है और ईजियर शिफ्ट में इतना तक मिला है। ये केमिस्ट्री की रेंज है आपके सामने 55 टू 74, 47 टू 69 और 36 टू 54, 30 टू 50 और 23 टू 44। और मैथ्स में ये पर्टिकुलर रेंज रही है। मैथ्स की रेंज थोड़ी कम का लोअर साइड में रही है। आप देखिए 90 परसेंटेज आपको 13 से 30 नंबर पे मिल रहा है। वही जो मैंने आपको बोला भी था कि भाई पेपर टफ होता तो कुछ ही क्वेश्चंस अगर आप करके आए थे तब भी आपका बहुत बढ़िया परसेंटाइल जो है वो शूटअप हो जाता है ना। तो अगर मतलब आपने, अगर आपने पंद्रह चैप्टर भी पिक किए होते ढंग से तो आप साठ नंबर की रेंज में होते तो आप इजीली नाइन्टी नाइन तो क्रॉस कर ही जाते हैं हर हालत में, है ना, पंद्रह क्वेश्चन के हिसाब से आप अगर सिलेक्टेड वे में पढ़ते हैं तो। तो ये इन लाइन है, ये एनालिसिस जो है ये वैसे ही जो प्रिडिक्शन हमने आपको बताई है, जो हमने बताया था, तो उसी के इन लाइन पेपर जो है वो मैथ्स का तो आया था ना। तो फिजिक्स केमिस्ट्री के पेपर कंपैरेटिवली हल्के से हल्के से ईजियर साइड पे है ना। और डेफिनेटली आप इस डाटा से एक आइडिया ले सकते हैं कि April Attempt में जैसे कि आप पंद्रह चैप्टर भी लेके चलते हैं, अगर मैथ्स में अच्छे से कर लेते हैं पंद्रह चैप्टर को, अच्छे क्वेश्चंस उनके बना लेते हैं, हर हालत में उसके आपके क्वेश्चन होंगे ही होंगे, तो फिफ्टीन क्वेश्चंस अगर आपके पक्के हैं तो आप डेफिनेटली नाइन्टी नाइन की रेंज में जो है वो लैंड कर जाएंगे, ठीक है। तो ये छोटा सा वीडियो था हमारा एनालिसिस का, जिसमें मैंने आपके साथ ये सारी चीज़ें शेयर करी है। I hope आपको ये पसंद आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ अगर आपको ये एनालिसिस पसंद आए। ऐसे और वीडियोस चैनल पे आते रहेंगे, ठीक है। Thank you so much for being there, bye bye, take care.